आज मैं Class 6 Science का chapter 14 water पढ़ाऊंगा। ये सेकंड पार्ट का वीडियो सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में मैंने 14.2 से फर्स्ट वाला पढ़ा दिया है। आप अगर नहीं देखे हैं तो फर्स्ट पार्ट देख लीजिएगा। आज मैं 14.2 से पढ़ाऊंगा। बुक में ध्यान से देखिए आप लोग। Where do we get water from? हम जल कहाँ से प्राप्त करते हैं? Where do you get the water that you use? अपने उपयोग के लिए आप जल कहाँ से प्राप्त करते हैं? Some of you say you may say we draw water from river, spring, pond, well or hand pump. आप में से कुछ लोग कहेंगे कि हम जो है वाटर है नदी से प्राप्त करते हैं, झीलों से प्राप्त करते हैं, समुद्र से या, या तो हैंडपम्प से प्राप्त करते हैं। Some other might say we get water from taps. कुछ और भी लोग कह सकते हैं कि हम जो वाटर है वो क्या कहाँ से प्राप्त करते हैं, टैप से प्राप्त करते हैं। Have you ever wonder where water in the taps comes from? क्या आप जानते हैं, आपने कभी सोचा है कि जो टैप्स में वाटर आता है कहाँ से आता है? Water, water that you get from taps also drawn from lake, river or well. Figure 14.2 2. It is then supplied through a network pipe. जो टैप्स में आपके जल प्राप्त होता है वह जल आपके जो जल है वह भी किसी भी झील, नदी या किसी कुएं से प्राप्त किया जाता है, जिसकी जो सप्लाई होती है वो नेटवर्क पाइप के द्वारा की जाती है। ठीक, अब नेक्स्ट लाइन देखते हैं। Each of us may be getting water into our homes different ways. जो हम, हम में से प्रत्येक का अपने घरों में जो जल प्राप्त करने का तरीका है वह अलग-अलग हो सकता है। But final, but finally, but finally all of us get water from a same source such as a ponds, lake, rivers and wells. लेकिन हम सबके जल के स्रोत एक ही हैं, जैसे कि, जैसे कि तालाब, झील, नदी और कुएं। ये सब क्या है, सोर्स एक ही है और तरीका अलग-अलग हो सकता है प्राप्त करने का। ठीक, देखते हैं नेक्स्ट लाइन से। We have discussed, discussed some of the source of water. हमने अपनी डिस्कशन में कुछ जल स्रोतों का उल्लेख, उल्लेख किया है। Where does the water comes from fill these ponds, lake, rivers and wells. इन तालाब, तालाबों, नदियों, झीलों तथा कुओं में भरने के लिए, भरने के लिए जल कहाँ से आता है? ये जब भर जाता है वो तो जल कहाँ से आता है? अब देखते हैं next.
ये देखो दिया है बूझो कुछ करा है, ये देखेंगे ये पर Boojho want wants to you imagine a daily in your life when a water supply through taps is not available. Boojho चाहता है कि आप अपने जीवन में किसी ऐसे दिन की कल्पना करें जिस दिन जल की आपूर्ति टैप्स द्वारा नहीं हो रही हो। इसके बाद so you have fetch in yourself from far away place, इसलिए आपको स्वयं बहुत दूर से जल वाटर को लाना पड़ता है। Would you use the same amount of water as on any other day, क्या आप तब क्या आप जल की उतनी ही मात्रा में उपयोग करेंगे जितना कि पहले करते थे या अन्य दिनों में करते थे? ऑफिशियल सी बात है, अगर आप लोगों को दूर से पानी वाटर लाना पड़ेगा तो आप लोग उतना वाटर यूज नहीं करोगे। ये आप बूझो का क्वेश्चन है। हम नेक्स्ट पेज से देखते हैं। नेक्स्ट पेज है, do you know that about two third of the earth is covered with water. क्या आपको पत, क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी का टू दो तिहाई भाग जो है क्या है, जल से वाटर से घिरा हुआ है। Most of this water is oceans and seas, जो इस जल का जो वाटर का अधिकांश भाग है वो समुद्र और महासागर
में है।
Water in the oceans and sea has many salt dissolve in it. जो समुद्र और महासागर का पानी होता है उसमें क्या घुले होते हैं, साल्ट घुले होते हैं, डिजॉल्व होते हैं। In the water is saline, ये क्या है, जो समुद्र का जो वाटर होता है वो क्या होता है, सेलाइन यानी खारा होता है, इसलिए वह साल्ट घुले रहते हैं समुद्र और महासागर के पानी में, इसलिए जो वाटर होता है उसका वो क्या होता है, खारा होता है यानी सेलाइन वाटर होता है। इसके बाद so it is not fit for drinking and any other domestic, जो ये वाटर है वो पीने के लिए योग्य नहीं है और डोमेस्टिक यानी घरेलू कार्यों के लिए भी नहीं उपयोग है। एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्रीज नीड, इसलिए यह इंडस्ट्रीज और इसके बाद एग्रीकल्चरों के लिए भी आवश्यक नहीं है। You might have heard the famous line of the poem Rime of the Ancient Mariner written by S T Coleridge in 1798। आपने एस टी कोलरिज द्वारा 1798 में लिखी गई कविता Rime of the Ancient Mariner Mariner की एक लाइन सुनी होगी। क्या लाइन है वो? वाटर वाटर एवरीवेयर, कह रहा है हर जगह हर जगह जल ही जल, nor any drop to drink, पीने के लिए कोई बूंद नहीं। Water water everywhere nor any drop to drink, हर जगह जल ही जल, पीने के लिए कोई बूंद नहीं। ठीक। Here the poet has described the plight of sailors on a ship lost in the ocean. यह कवि ने महासागर में भटके हुए किसी जहाज के नाविक का उल्लेख किया है।
वो चारों तरफ घूम खो गया है और उसके चारों तरफ से वाटर ही वाटर है, लेकिन पीने के लिए नहीं है, ठीक, क्योंकि समुद्र का जो वाटर होता है वो क्या होता है, सेलाइन वाटर होता है। Yet oceans play an important role in supplying the water that we use. फिर भी हमारे महासागर हमारे उपयोग के लिए जल आपूर्ति के लिए आवश्यक भूमिका निभाते हैं। Do you find this surprising? क्या आपको आश्चर्यजनक लगता है? After all the after all the water that we use is not salty. आखिरकार जो जल हम उपयोग करते हैं वो क्या खारा नहीं होता है। Many of us live in a place far away from the oceans. हम लोग में से बहुत से लोग क्या हैं, लोग महासागरों से बहुत दूर पर दूर पर दूर पर रहते हैं। Does the water supplying in this place also depend on the oceans? जो क्या कह रहा है कि हम लोगों में से बहुत से लोग महासागरों से बहुत दूर अधिक दूरी पर रहते हैं। क्या इन स्थानों की जल आपूर्ति जो होती है महासागरों पर डिपेंड करती है? How does the oceans water reach reach ponds, lakes, rivers and wells? कह रहा है महासागरों का जल जो है इन तालाबों और झीलों, नदियों और कुओं में कैसे पहुंचता है? Which supply us water, how come the water from this source is not saline any more? ऐसा क्यों है कि इन स्रोतों का जो जल है किसी भी प्रकार से खारा नहीं होता है? मतलब जो हम लोग जल प्रयोग करते हैं, आता है हम लोगों को टैप्स में, कुआं से, उसमें क्या होता है वो सेलाइन नहीं होता है, आखिरकार वो समुद्र से होकर आता है तो खारा क्यों नहीं है? अब देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन से। That is where the water cycle comes in. इसे समझने के लिए हमें क्या समझना पड़ेगा, वाटर साइकिल यानी जल चक्र के बारे में हमें जानना पड़ेगा कि वाटर साइकिल क्या होता है, यानी जल चक्र क्या होता है। वाटर साइकिल हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इसके लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा।